दोस्तों यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी में भर्ती को लेकर के एक बहुत बड़ी नोटिस आई है और इस वीडियो के माध्यम दोस्तों मैं बताने वाला हूँ कि कितनी वैकेंसी आने वाली है, किस किस पोस्ट में आने वाली है, कब तक आने की उम्मीद है। दोस्तों आपने, आप लोगों ने अपने अपने स्कोर कार्ड देख लिए होंगे और आपने परसेंटाइल भी देख लिया होगा और आपको पता चल भी गया होगा कि आपका जो है क्या कंडीशन है। तो चलिए हम आगे बात करते हैं दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी में जो वैकेंसी आने वाली है इसमें क्या होने वाला है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि यूपी में बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जानिए कौन से पद भरे जाने हैं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सभी भर्तियों को ऑनलाइन प्रक्रिया के तहत करेगा। ऑनलाइन आवेदन लेने के साथ ही ज़रूरत के आधार पर ऑनलाइन परीक्षाएं कराने के भी विचार किया जा रहा है। मतलब कि दोस्तों अभी तक ऑफलाइन परीक्षा हुआ करता था lekhpal का और जितनी भी भर्तियाँ आती थी यूपी ट्रिपल एस सी की, बी डी ओ की, तो अभी जो है विभाग सीटेट की तरह अब तो सीटेट भी ऑनलाइन होने वाला है। उसके तरह जो है दोस्तों जैसे बैंक वैंक की परीक्षा होती है उसी तरह से उसी तर्ज पर यूपी ट्रिपल एस सी यानी lekhpal उखपाल की वीडियो की परीक्षा भी ऑनलाइन कराने की प्लानिंग चल रही है। अब देखते हैं दोस्तों यूपी में सरकारी नौकरी का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर आने वाली है। यूपी में जल्द ही बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जल्द जारी होने वाला है। इस भर्ती प्रक्रिया में lekhpal के सात हज़ार आठ सौ बयासी पद, दोस्तों ये, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि ये काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं। स्वास्थ्य कार्यकर्ता के नौ हज़ार दो, नौ हज़ार दो सौ बारह पद, ठीक है। कृषि प्राविधिक गन्ना पर्यवेक्षक के पच्चीस सौ पद, कनिष्ठ सहायक व आशुलिपिक के <clears throat> आशुलिपिक के दो हज़ार पद, प्रयोगशाला प्राविधिक एक्सरे के बारह सौ पद और इस तरह से कुल बाईस हज़ार सात सौ संतानवे चौरानवे पदों पर भर्ती की जानी है। तो दोस्तों यहाँ पर आंकड़ा आप नोट कर लो जो हमने बनाया बताया अभी बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे पद है, उसका हमने एक एक सीरियल बाई बता भी दिया है कि कितने कितने पद यहाँ पे आने वाले हैं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सभी भर्तियों को ऑनलाइन प्रक्रिया के तहत करेगा। ऑनलाइन आवेदन लेने के साथ ही ज़रूरत के आधार पर ऑनलाइन परीक्षाएं कराने पर विचार किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर ये सबसे बड़ी बात है कि जो परीक्षा ऑनलाइन कराने के बाद चल रही है ये अभी तक बिल्कुल नया है। अभी तक तो ऑफलाइन परीक्षा हुआ करती थी, लेकिन अभी ऑनलाइन कराने की प्लानिंग बन चुकी है जिसमें पारदर्शी प्रक्रिया बनी रहे। आयोग इसके साथ ही सभी भर्तियों के लिए पाठ्यक्रम जारी करेगा जिससे इसमें शामिल होने वालों की सहायता मिल सके। समूह ग की भर्तियों के लिए अंग्रेजी और कंप्यूटर ज्ञान जरूरी है। आवेदन का मानना, आवेद, आयोग का मानना है कि अंग्रेजी और कंप्यूटर की जानकारी आज के दौर में सबसे अधिक ज़रूरी है। दोस्तों आगे बात करते हैं यहाँ पर कि आवेदन के समय इन डॉक्यूमेंट्स की पड़ेगी ज़रूरत। बारहवीं की सर्टिफिकेट, lekhpal bharti के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता के रूप में बारहवीं पास होने का सर्टिफिकेट मांगा जा सकता है, इसलिए अभ्यर्थियों के पास यह जरूरी होना है।
ट्रिपल सी दोस्तों ये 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 काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट जिन जिन लोगों ने नहीं पास किया है उनके लिए खतरा हो सकता है। lekhpal bharti के लिए आवेदन करते समय अभ्यर्थियों को triple C course on computer concept की भी आवश्यकता पड़ सकती है, इसलिए अभ्यर्थियों को इस सर्टिफिकेट को अपने पास रखना बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों आपने सुना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको कास्ट सर्टिफिकेट आपको बनवा लेना है। तो इस तरह से आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने हैं पहले से ये वैकेंसी अप्लाई करने के लिए। फ़िलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर सिर्फ वैकेंसी की बात कर रहा था कि कितने कितने पोस्ट आने वाले हैं। तो मैंने इस वीडियो में दोस्तों मैंने बताया आपको कि बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे पदों पर भर्ती होनी है, जिसमें सात हज़ार आठ सौ बयासी पद lekhpal के हैं और हेल्थ डिपार्टमेंट से नौ हज़ार दो सौ बारह पद हैं, गन्ना पर्यवेक्षक से पच्चीस सौ पद हैं और आशुलिपि के दोस्तों दो हज़ार पद हैं और एक्सरे डिपार्टमेंट से दोस्तों यहाँ पे बारह सौ है। इस तरह से कुल दोस्तों बाईस हज़ार सात सौ चौरानवे पद है, जो कि मैंने दोबारा आपको बता दिया। तो ये सारी वैकेंसीज बहुत जल्द आउट होने वाली हैं, आप बिल्कुल प्रिपरेशन करते रहें। और दोस्तों ये परीक्षा इसकी नहीं होगी, वैकेंसी तो पहले आ जाए बात है, वैकेंसी आ जाएगी ये मैं जानता हूँ, लेकिन दोस्तों इसकी परीक्षा जो है इलेक्शन के बाद होगी, ये मैं ये भी मैं जानता हूँ। तो आप लोग जो है बस रेडी रखें, प्रिपरेशन करते रहें। बाकी दोस्तों जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा हम आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया करेंगे। इस तरह से अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल Pankaj Edutech को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, नमस्कार।